अस्सलाम वालेकुम। आज हम जो बिल्ड करने लगे हैं तकरीबन ये डेढ़ मिलियन पंद्रह लाख रुपए की बिल्ड है और पंद्रह लाख रुपए में सिर्फ पीसी नहीं है, इसके अंदर तीन लाख का मॉनिटर है और Odyssey G seven one sixty five hertz four K वाला कर्व्ड और बाकी बारह लाख का जो है तकरीबन पीसी है। ये गेमिंग के लिए नहीं बन रहा, वर्किंग के लिए बन रहा। ये सी टी ओ साहब हैं कंपनी के, एम के सॉल्यूशंस के, ये उनका पीसी है और एम के सॉल्यूशंस ही ये गिफ्ट कर रही है बेसिकली उनको, जो कंपनी है ये उसका पीसी है, ठीक है, उनका नहीं है। अब ये उन सी टी ओ साहब का होगा यार, आपका नाम है फिर फरुख फरुख भाई का पीसी है, ठीक है। और ये जो पीसी है इसके अंदर स्पेक्स की बात कर लेते हैं वन बाय वन, मैं आपको स्पेक्स बता देता हूँ। बाय the way in company को मैं पाँच छः पीसी दे चुका हूँ, मैं हमसे लेते रहते हैं, बड़ी बिल्ड थी, मैंने कहा वीडियो कर लेते हैं। अच्छा, इसके अंदर जो प्रोसेसर है वो I nine thirteen generation तेरह नौ सौ के है, जो कि इस time one ninety five to one eighty five के दरमियान मिल जाता है। आज की वैसे जो प्राइस है वन एटी फाइव है, बट प्राइस ऊपर नीचे होती रहती है, तो मैं वीडियो में एक्यूरेट प्राइस नहीं बताता। एक्यूरेट प्राइस के लिए व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है zero three double one five double two double six eight two, या कॉल के लिए number zero zero five one six one double two seven three two. Call कर लिया करें दिन को दो से लेकर रात को नौ के दरमियान। रात को तीन बजे मैसेज करते हैं, फिर कहते हैं भाई रिप्लाई नहीं करते, गरूर करते हो, ईगो है आप में। भाई तीन बजे क्या सोऊं या आपको रिप्लाई करूँ? टाइम पे मैसेज किया करें। करते हैं लोग, तीन बजे मैसेज आया, सुबह गालियां देके ब्लॉक करके चले भी जाते हैं। अड्डे आज ही हैं, मतलब हम तुम्हारे लिए बैठे हैं, गालियां देते हैं भाई, माँ बहन की गालियां देते हैं भाई, और उसके बाद फिर पोस्टें भी करते हैं रिस्पॉन्स अच्छा नहीं है। भाई तीन बजे तो ये रिस्पॉन्स दूँ मैं, दिन को रिस्पॉन्स नहीं जाता, गिला बनता भी है, हम बिजी होते हैं। खैर, उसके बाद प्रोसेसर के बाद जो मदरबोर्ड हम लगा रहे हैं वो Asus Strix का Z seven ninety H gaming है, जो कि इस टाइम वन फोर्टी से वन फिफ्टी के दरमियान इसका जो रेट चल रहा है। वाईफाई सिक्स के साथ आता है, टाइप सी की पोर्ट्स होती हैं, वाईफाई सिक्स की जो स्पीड है वो हाईएस्ट स्पीड होती है, तो आपको लैग फील नहीं करना पड़ता। फुल पावर है, तेरह नौ सौ के को वो फुल टी डी पी पे चला सकता है और फोर्टीन जनरेशन भी सपोर्ट करेगा, इंटेल ने कंफर्म कर दी है, सेम सॉकेट में फोर्टीन जनरेशन भी आ रही है। उसके बाद इसके अंदर जो रैम लगा रहे हैं ये स्पेशल रैम है, छः हज़ार मेगाहर्ट्ज़, बत्तीस मल्टीप्लाई दो, चौंसठ जी बी की रैम, और ये सी एल थर्टी है। सी एल थर्टी की रैम बहुत रेयर मिलती है और जिसका सी एल कम होता है वो रैम बहुत फास्ट होती है। नॉर्मल सी एल फोर्टी होती है रैम। ये लेटेंसी होती है रैम की कि आप कितनी देर में रिस्पॉन्स कर रही है रैम आपको, ठीक है। तो ये वाली रैम तो नाइन्टी फाइव थाउजेंड की है, बाकी अगर दूसरी लेते हैं सी एल फोर्टी तो वो तो आपको एटी सेवेंटी फाइव में मिल जाती है, sixty four G B D D R five, बत्तीस की दो हैं। उसके बाद इसके अंदर जो सप्लाई लगा रहे हैं वो Asus T U F की बारह सौ वाट की एटी प्लस गोल्ड लगाएंगे। ये P C I gen five connector के साथ आती है, बट अभी मुझे खोल के चेक करना पड़ेगा कि वाकई P C I gen five का कनेक्टर है कि नहीं। बट ये सप्लाई नाइन्टी फाइव थाउजेंड की है, बारह सौ वाट एटी प्लस गोल्ड, और लास्ट टाइम ये एटी की थी, अभी महंगी हुई है। उसके बाद हमारे पास जो एन वी एम ई है वो हम लगा रहे हैं nine eighty pro two T B heat sink के साथ। इसका ओरिजिनल हीट सिंक काफ़ी बेटर होता है, हम बोर्ड का उतार के इसका ओरिजिनल लगा देंगे क्योंकि ये बड़ी परफॉर्मेंस वाली जो है एन वी एम ई है। डी रैम कैशे के साथ आती है, काफ़ी फास्ट होती है, और इसकी जो प्राइस है इस टाइम फिफ्टी फाइव थाउजेंड के आसपास है। हमने आज इनको फिफ्टी टू की दी है, रेट्स चेंज होते रहते हैं। उसके बाद जो ग्राफिक कार्ड है वो हम लगा रहे हैं R T X forty ninety Zotac Ampero. Ampero सबसे हाईएस्ट एडिशन होता है जोटैक का, जिसकी प्राइस इस टाइम पाकिस्तान में पाँच सत्तर से लेके पाँच छः लाख रुपए के दरमियान है। आ, वैसे आज इनको जो हमने बिल किया I think five sixty five में बिल किया है, लेकिन दोबारा रेट ज़्यादा आएगा। उसके बाद फाइनली जो कूलर लगा रहे हैं वो सिल्वर स्टोन का है, बहुत अच्छा ब्रांड है, कॉर्सर वगैरह की तरह, और ninety four C F M air flow के साथ ये कूलर आता है, और इतने एयर फ्लो वाला कूलर अभी तक कोई भी नहीं मैंने देखा इसके अलावा।
तेरह नौ सौ के को ईजिली हैंडल भी कर लेगा और उसको ठंडा भी कर लेगा। और तेरह नौ सौ के अगर नब्बे डिग्री तक भी जाता है तो एक नॉर्मल चीज़ है फुल लोड पे, इतनी टेंशन वाली बात नहीं है। पहले होता था ना सत्तर डिग्री टेम्परेचर ज़्यादा हो गया, अब ऐसा नहीं है, इनकी बर्दाश्त एक सौ बीस डिग्री है। ये जो चिप्स हैं ये बहुत ही हाई क्वालिटी सिलिकॉन मटीरियल से बनी होती हैं, तो इनको ये अस्सी नब्बे डिग्री से कुछ भी नहीं होता फुल लोड के ऊपर, जब सारे कोर यूज़ हो रहे होंगे। फाइनली जो इसमें केस लगा रहे हैं वो है D L Z thirty. D L Z thirty one of the best case था डार्क फ्लैश का, साइज़ के हिसाब से, क्वालिटी के हिसाब से, और प्राइस भी विदाउट फैन तकरीबन ये पच्चीस हज़ार रुपये का है, जिसमें जी पी यू होल्डर भी मिलता है, टेम्पर्ड ग्लास भी मिलता है और बिल्ड क्वालिटी बहुत अच्छी है। यही अगर आप लैंडली पे जाते हैं तो चालीस हज़ार लग जाता है, तो इन्होंने कोई फालतू एक्स्ट्रा पैसे नहीं लगाने थे किसी चीज़ के ऊपर। उसके अलावा वन फोर्टी एम एम के ऑरस के फ़ैन लगाएंगे तो मैं साढ़े छः हज़ार रुपये का वन फोर्टी एम एम का फ़ैन है वो एक, वो भी इसमें लगाएंगे हाई फ्लो के लिए। एंड एक बिल्ड और भी की है जो पीछे पड़ी हुई है, पता नहीं आपको नज़र आ रही है कि नहीं, मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। ये साथ ही पड़ी, सेम केस के अंदर वो बिल्ड है, बट इस बिल्ड की जो स्पेक्स हैं वो चेंज हैं। ये Ryzen fifty eight hundred X की बिल्ड है, बी फाइव फिफ्टी है, वो मैं क्लोजअप ले लूँगा, उसका कोई इशू नहीं है। बी फाइव फिफ्टी है, एन वी एम ई है, सोलह जी बी रैम, सोलह है बत्तीस जी बी है, बत्तीस जी बी रैम है। और ये बिल्ड आपकी कितना की बनी है तकरीबन, ये भी चार पाँच लाख रुपए की बिल्ड है तकरीबन। तो ये दो बिल्ड हैं, एक तीसरी छोटी बिल्ड भी इन्होंने लाख रुपए की ली है, और एक पहले भी I think इनको मैंने दो पीसी दिए थे। ये कंपनी के काम के लिए बन रहे हैं, मतलब ये पीसी अपने पैसे पूरे करेंगे, ये वो आपकी तरह नहीं है जो गेम खेल के ज़िया कर रहे हैं, ये गेम भी खेलते हैं साथ कमाते भी हैं पैसे। खैर अब इसको बिल्ड करना शुरू करते हैं। इंट्रोडक्शन था, सारे स्पेक्स आपको बता दिए और बिल्ड करके बस इनको रवाना करना है, वरना इन्होंने रात को सो जाना है काम के टाइम, फिर पैसे पूरे नहीं होंगे। खैर ये है Z seven ninety H gaming का असूस का मदरबोर्ड। भाई तीन किलो इसका सिर्फ वज़न है और काफ़ी अच्छा मदर, इनकी सील ये बस कुछ भी नहीं होती, ये मदरबोर्ड जो होते हैं विदाउट सील्ड आते हैं इस रीजन में, यू एस ए के रीजन में जो है ना असूस के मदरबोर्ड की भी सील आती है वो ब्लैक कलर की। खैर फुल लिक्विड कूलिंग आती है इसकी एन वी एम ई की, बट हम इसको चेंज करके इसको ओरिजिनल हम नाइन एटी प्रो का लगाएंगे, इसको हम डब्बे में डाल देंगे। और उसके बाद इसमें चार एन वी एम ई दो यहाँ पे लगती हैं, एक यहाँ लगती है, एक यहाँ, चार एन वी एम ई मज़ीद लगती हैं। और ये बस स्टाइल के लिए ये वो लगा हुआ है, कोई वायर्स वगैरह कोई चीज़ है तो आप कर सकते हो, बट वैसे स्टाइल है। प्रोसेसर लगाएंगे, रैम लगाएंगे, एन वी एम ई लगा के इसको रेडी करेंगे। उसके बाद मदरबोर्ड के अंदर एक कीचेन मिलता है जो कि मेरे बंदों ने गायब कर लिया है, वो भाई को हम अरेंज करके देंगे, किसी चोर ने निकाल लिया है। और स्टिकर थे, स्टिकर तो हमने पहले बाहर निकाल के रख लिए हैं, स्टिकर कहाँ छोड़े हमने, हाँ स्टिकर ले लिए हैं, स्टिकर उन्होंने खुद छुपा लिए हैं। और <laughs> और ये एंटीना है, इसके वाईफाई के लिए लगाना पड़ता है तो सिग्नल पूरे आते हैं। खैर डब्बे को बंद करें, अगला काम है प्रोसेसर लगाने का। आ, सबसे पहले हम इसमें रैम्स लगा लेते हैं, ठीक है। हम बत्तीस की दो लगा रहे हैं, शायद बाद में अगर ये सिक्सटी फोर करना चाहें तो वो रैमें काम आएंगी। ये एक्स पी जी की रैम्स हैं, ठीक है। सी एल थर्टीन की जो खास बात तो सी एल थर्टी है, बाकी तो वो normal D D R five छः हज़ार मेगाहर्ट्ज़ हैं। असल में छः हज़ार मेगाहर्ट्ज़ में आपको मिलती है C L thirty six minimum या सी एल फोर्टी, वो फिर परफॉर्मेंस जो है डी डी आर फोर वाली देती है भाई, वो डी डी आर फाइव होती नहीं एक्चुअल में, क्या फ़ायदा। तो रैम हम लगा लेते हैं। <clears throat> सही है भाई, पुट्ठी तो न रहूँ रैम। ये लें जी, रैम लग गई। रैम के बाद इसमें प्रोसेसर लगाना है, ये लगा दिया हमने इसमें प्रोसेसर। उसके बाद कूलर बाद में लगाएंगे और एन वी एम ई लगनी है यहाँ पे। एन वी एम ई लगाने के लिए स्क्रू ड्राइवर किधर है, छोटा स्क्रू ड्राइवर दो। अब हम लगाएंगे nine eighty pro two T B, ये इनकी मेन यही होनी है एस एस डी सारी है। बड़ा अच्छा इसका हीट सिंक होता है साथ, इसमें विदाउट हीट सिंक आती है जो कि आजकल मिल नहीं रही, वरना हम वो ज़रूर लगाते। और मोस्टली पी एस फाइव में यूज़ होती है विद हीट सिंक ना, लोग पी एस फाइव में भी लगाते हैं, बट इसके लिए हम इसको उतारेंगे। ये मदरबोर्ड पूरा हो गया है। इसके बाद इसमें यहाँ पे ये पहले हम लगाएंगे पीसी के केस के अंदर, लेकिन केस में लगाने से पहले हमें चीज़ें खोलनी पड़ेगी। मदरबोर्ड आपको दिखा देता हूँ मैं, ये कंप्लीट हो गया, ठीक है। तो ये बारह सौ वाट की सप्लाई जो हम इसमें लगाएंगे, Asus TUF eighty plus gold, और मेरे ख्याल से बारह सौ वाट इनफ होती है इसके लिए फोर्टीन नाइन्टी के लिए। इसकी केबल्स की मैं आपको क्वालिटी दिखाता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल तो सप्लाई की क्वालिटी देखें आप। अच्छा, इसके अंदर ट्वेल्व पिन का कनेक्टर मिलता है और दो मिल रहे हैं भाई, ये बड़ी अच्छी बात है कि इसके अंदर दो ट्वेल्व पिन के कनेक्टर है। कल को फिफ्टी सीरीज़ अगर आती है इन केस और उसमें दो हों ऑप्शन, तो ये सप्लाई आपकी फ्यूचर प्रूफ है बहुत ज़्यादा। और इसका मैं कंफर्म नहीं है, लेकिन मेरे ख्याल से ये आर जी बी लोगो होता है, ये मैं चेक करूँगा इसको ऑन करके। बाकी सप्लाई की क्वालिटी बहुत अच्छी है। वायर्स की क्वालिटी आपको दिखाते हैं कि वायर्स की क्वालिटी कितनी अच्छी है। इसके अंदर पावर केबल आपको मिलती है दो स्टैंडर्ड की, एक यू के स्टैंडर्ड और एक यू एस ए स्टैंडर्ड। बांधने के लिए आपको फुंतरे मिलते हैं, छोटे छोटे फुंतरू होते हैं यार ये। केबल्स की क्वालिटी चेक करें, बहुत अच्छी क्वालिटी की केबल्स हैं। ये चौबीस पिन है, उसके साथ आपको ये डबल एट पिन मिल जाती है पी एस यू की, एंड ट्वेल्व पिन की केबल निकालते हैं वो कैसी है। बारह पिन, बारह पिन, बारह पिन, ये देखें twelve pin, double eight double six double eight to twelve pin, ये डायरेक्ट हमारे फोर्टीन नाइन्टी में लगेगी। इसका फ़ायदा ये होगा कि तारों का झंझट कम हो जाएगा और सप्लाई में जो कनेक्टर मेल्ट होते हैं वो तो अब बिल्कुल मेल्ट होने के चांस ज़ीरो हो जाएंगे, क्योंकि इसकी जो क्वालिटी है, ये देखो डबल वाली भी है, twelve to twelve, double eight to twelve भी है, ट्वेल्व टू ट्वेल्व भी है, दोनों ऑप्शन अवेलेबल हैं। और ट्वेल्व टू ट्वेल्व वाली दो के, वाह यार दो केबलें हैं, पैसे पूरे करता है असूस। ये इसका पता है फ़ायदा क्या है, अब ये एक अभी लगेगी, कल को अगर फिफ्टी सीरीज में दो कनेक्टर का ऑप्शन आ जाता है तो आपकी एक और केबल है। और दूसरी खास बात यह है कि आपको कन्वर्टर में नहीं लगाना डायरेक्ट। और एक और चीज़, इन्हों, इन्होंने तीसरी केबल भी दी है जो कि डबल एट पिन से ट्वेल्व पिन है, मतलब तीन ट्वेल्व पिन।
मैं तीन फोर्टी नाइन्टी लगा।
ये फर्स्ट टाइम मैंने देखा है किसी सप्लाई में तीन नहीं आते, एक आता है, एक तो अक्सर में आता है।
अच्छा, ये केस है Z L Z thirty. थोड़ा सा पहले आपको बता देता हूँ कि ये केस क्यों इतना अच्छा है, क्यों हम इसकी तारीफ़ करते हैं। First of all build quality, three sixty M L cooler वैसे हम फ्रंट पे लगाएंगे और इसमें टॉप पे भी लग जाता है, नहीं बल्कि टॉप पे लगाएंगे, टॉप पे लगाएंगे। और टाइप सी की पोर्ट भी है इसके अंदर, तो टाइप सी इसके अंदर भी कनेक्ट हो जाएगी। इसके पीछे भी दो टाइप सी हैं, तो तीन तो आपको टाइप सी मिल जाती हैं। दूसरी खास बात, इसका एयरफ्लो आगे जाली और एक स्टाइल भी अच्छा है। तीसरी खास बात, इसका ये इतना क्वालिटी वाला हैंडल बना हुआ है, शीशा इसका नॉर्मल से मोटा है। चौथी चीज़, इसके अंदर आपको वर्टिकल माउंट मिलता है, तो बड़े से बड़ा कार्ड भी ना टिल्ट नहीं करेगा। ये बहुत अच्छी चीज़ है और ये अच्छी क्वालिटी की रेल बनी हुई है प्रॉपर। उसके बाद वर्टिकल कार्ड माउंट की प्रॉपर जगह मिलती है आपको, लेकिन वर्टिकल कार्ड माउंट हम नहीं करेंगे, परफॉर्मेंस में इशू आता है क्योंकि इन्होंने वर्किंग करनी है, तो ऑफकोर्स हम चाहेंगे कि वर्किंग सही हो। और उसके बाद केबल मैनेजमेंट की प्रॉपर जगह है इसके अंदर। वन फोर्टी एम एम के फैंस अभी लगाएंगे, वो भी सपोर्ट करता है। बड़ी से बड़ी सप्लाई लगती है। सारे फीचर्स के साथ भी ये पच्चीस हज़ार रुपये का केस है, तो D L Z thirty one. But ये केस इन स्टॉक अब नहीं है, तो अगर आपने लेना है तो पहले आप कंफर्म करेंगे। इन केस कहीं से मिल जाता तो मैं दूंगा। ये एक ही दफ़ा आए थे मेरे पास और ये कोई तीन केस थे, अब ख़त्म हो गए हैं, दोबारा मुझे नहीं मिले। अगर मिलते हैं तो मैं ज़रूर आपको ये केस भी दूंगा। खैर, इसको पीछे रखते हैं सामान को। अब इसके अंदर सबसे पहले हम सप्लाई लगाएंगे, तो उसके लिए पीछे से पिच्छू खोली के। अच्छा, दूसरी बात, केबल मैनेजमेंट की बहुत अच्छी जगह है। हाँ, टेपा ला लो, चू चुणू चुणू कर गए <laughs> लगा लगा। अच्छा, इसके केबल मैनेजमेंट की जगह प्रॉपर है। एस एस डी की कैडी मिल जाती है, एस एस डी अगर नॉर्मल लगानी है तो मतलब सारे फीचर्स हैं। हार्ड ड्राइव इसमें दो लगने की प्रॉपर जगह बनी हुई है, बाकी ज़्यादा लगानी है तो फिर इधर उधर और जगहों पे भी लग जाती हैं। बट आजकल हार्ड ड्राइव्स हम नहीं रिकमेंड करते, वो पीसी स्लो करती है बहुत। अगर सर्वर बेस काम करना है तो फिर आप हार्डवेयर लगाएंगे। सप्लाई लगाने के लिए हम इसके कनेक्टर लगाएंगे इसको यहाँ पे ट्वेंटी फोर पिन। पहले सप्लाई लगा लेते हैं क्योंकि उसके बाद फिर ना तारें बड़ा झंझट बन जाता है। तारों की क्वालिटी बहुत अच्छी है यार इसकी सप्लाई की। Asus stuff is Asus stuff. ये फुल मॉड्यूलर होती है, तो सबसे पहले हम इसको केबल्स को यहाँ पे अटैच कर लेते हैं और फिर बाद में उधर जाके इसको लगा लेंगे आगे। ट्वेंटी फोर पिन और फिर ये ट्वेल्व पिन वाला कनेक्टर जो मैं आपको कह रहा था कि इसमें दो की जगह है, ये देखें ज़रा, एक दो, इसको कहते हैं P C I gen five connectors. ये थर्टी नाइन्टी के फाउंडर एडिशन में भी आए थे। बहुत सॉलिड कनेक्टर होता है और ये कम से कम जो है ना मोर देन हंड्रेड अम्पेयर जो है ये फ्लो कर सकते हैं। अगर अम्पेयर का नहीं पता तो आपको बता दूं, हमारा एक बहुत ज़्यादा हैवी एसी जो है ना सात से आठ अम्पेयर लेता है, तो अब आप अंदाज़ा लगा लें कि पचास साठ सौ अम्पेयर कितने ज़्यादा होते हैं। उसके बाद ये सीपीयू की आगी जो हम लगाएंगे, double eight pin C P U जो हमारे मदरबोर्ड में लगेगी। मदरबोर्ड में दो लगती हैं तो मैं दो एट पिन ही, यस दो एट पिन लगती हैं मदरबोर्ड के अंदर।
साथ साथ प्राइजेज मैंने आपको बता दी हैं। अगेन अगर आपने बिल्ड बाय करनी है तो मैं व्हाट्सअप नंबर दे रहा हूँ यहाँ पे नीचे zero three double one five double two double six eight two, और कॉल करें zero five one six one double two seven three two. Urgent response call पे ही आता है तो आप कॉल कर लिया करें। दो रुपये मिनट है, ज़्यादा महंगा नहीं है, या तीन रुपये मिनट है, थोड़े से तीन रुपये लगा लें, आपको रिस्पॉन्स आ जाएगा। व्हाट्सएप पे मैसेज करते रहते हैं, अगर दो दिन रश शॉप पे रिप्लाई नहीं जाता फिर गालियाँ देके चले जाते हैं। तो भाई कॉल कर लेनी थी ना एक अधी। कल एक ताज़ी ताज़ी गालियाँ खाई हैं एक बंदे से, कहता तीन दिन से रिप्लाई नहीं आ रहा। अजी माँ की गाली दे रहे थे। वो बच्चे होते हैं ना, वो नहीं बर्दाश्त करते, वो दो मिनट बाद कहेगा तेरी माँ की बहन की निकल, मैं कहीं और से ले लूँगा। जो अच्छा कस्टमर है, जो थोड़ा बड़ी एज का है, वो करता है सेंसेबल, क्योंकि देखो ऑटो रिप्लाई जाता है कि प्लीज़ अगर आपको response within twenty four hour नहीं आ रहा तो आप कॉल करें, क्योंकि मेरी अभी दस बंदों की टीम है, सौ बंदों की, यूफोन का कॉल सेंटर रेंट पे ले लेते हैं, सर आप वेट कीजिए एजेंट हमारा बिजी है। हाँ फिर उसमें सही है, जब बैलेंस भी कटता रहेगा तीन रुपये मिनट, उसमें रिस्पॉन्स भी आएगा। अच्छा तो हमने मदरबोर्ड लगा दी है, सप्लाई की वायर सारी अटैच कर दी हैं, लिक्विड कूलर अभी मैं लगाने लगा हूँ। बाकी वन फोर्टी एम एम के जैसे फ़ैन आपको बताए थे, तो ये वन फोर्टी एम एम के जो फ़ैन है, इनकी मोटर बहुत हैवी होती है, एयर फ्लो बहुत अच्छा है इनका, like sixty seventy C F M कुछ है, मैं अभी चेक नहीं किया एग्जैक्टली, बट अच्छा एयर फ्लो है और टॉर्क बहुत ज़्यादा है फैंस का, बड़े साइज़ के फ़ैन है, मोटर बड़ी है, अच्छे फैंस हैं, साढ़े छः हज़ार रुपये का एक फ़ैन होता है ये। उसके बाद सप्लाई भी मैंने पीछे लगा दी है, वायर्स को भी हम सेट करेंगे, सप्लाई असूस स्टाफ की ये लग गई है। और बाकी आ, क्या रह गया हमारा, फैंस अटैच करने हैं, लिक्विड कूलर लगाना है। तो लिक्विड कूलर के लिए मैं लिक्विड कूलर देना मुझे ज़रा, इधर लेके आ, इधर लेके आ। सिल्वर स्टोन का लिक्विड कूलर लगा रहे हैं जो कि ninety four C F M के साथ आता है। इसके फैंस को हम अटैच कर लेते हैं। तूने डायरेक्शन देख ली है, हैं? ये आ गया जी, ओके ये लें जी, फैन लग गए। अभी बस कूलर लगाएंगे, ऑलमोस्ट जो है बिल्ड हमारी कंप्लीट है। फिर हम फाइनल में आखिरी हैं, आराम से जो है ना हम फोर्टी नाइन्टी को ओपन कर इसमें अटैच करेंगे। ये लो भाई साहब, कूलर हमने लगा दिया है, लिक्विड कूलर, ठीक है। इसके ऊपर ये आ जाएगी तो ये छुप भी जाएगा। दूसरी चीज़, कूलर अब आपको दिखा देते हैं कि कूलर कहाँ लगा है। ये इसका यहाँ आएगा यूँ करके, ठीक है। लेकिन अभी तक मैंने ब्रैकेट नहीं लगाई, ब्रैकेट में लगा लेता हूँ, फिर उसके बाद इसकी वायर्स वगैरह को सेट करेंगे। कूलर लगने के बाद फिर आखिर में इसका ग्राफिक कार्ड रह जाएगा, वो फिर ब्रैकेट वगैरह सारा सेट होना है। तो कूलर लगा लेते हैं ब्रैकेट के साथ। कूलर हमने लगा लिया है, ठीक है। मैंने ज़रा कस्टमर्स भी बैठे हुए हैं तो हम ज़्यादा जल्दी में एक एक सीन आपको नहीं दिखा सक रहे, बट ये सिल्वर स्टोन का जो कूलर था वो हमने इसको लगा दिया, अटैच कर दिया। ये जलेगा तो देखना, बड़ा ही प्यारा कूलर है और प्राइस भी बहुत अच्छी है, थर्टी फाइव के आसपास आपको ये कूलर इजीली मिल जाता है, अवेलेबल हो जाता है। बाकी कुछ एक दो तारें आपको नज़र आ रही होंगी तो इधर ही आती हैं, इनको हम इधर उधर करनी करेंगे ज़्यादा क्योंकि परफॉर्मेंस में इशू आता है। तो इस तार को छुपा लेता हूँ मैं, ये यहाँ लगेगी पंप के ऊपर। इसका पंप का कनेक्टर ऊपर नहीं है मदरबोर्ड का, इसका नीचे है। अच्छा तो भाई अब हम इसकी वायर मैनेज करने लगे हैं, जो कि बड़े अरसे बाद मैं कर रहा हूँ। वैसे आजकल हम डब्बा बंद करते थे, बट इस वाली की हम करेंगे।
लेकिन सोचनी पड़ेगी कौन सी तार किधर से जाएगी। अच्छा तो पीसी ऑलमोस्ट रेडी कर लिया है, कार्ड ओपन करना था, कार्ड को ओपन कर लेते हैं। ये इसकी सील होती है यहाँ पे दो, ये वाली और ये वाली। ये खुल गया, फोर्टी नाइन्टी।
आइए आइए बड़ा
ये लें सर, ये लें जी। ये इसके अंदर कुछ डॉक्यूमेंट्स होते हैं, इसको हम नहीं खोल रहे भाई, हमें डॉक्यूमेंट्स नहीं चाहिए। कन्वर्टर, uh, इसके अंदर स्टैंड मिलता है बट हमें स्टैंड चाहिए नहीं। ये जी पी यू स्टैंड जो है ये अंदर ही रख देते हैं, हमारे पास बहुत बड़ा केस के साथ स्टैंड है। और ये वो कन्वर्टर है जो ट्रिपल एट पिन से ट्वेल्व पिन होता है, हमें ये भी नहीं चाहिए। चार एट पिन से एट ट्वेल्व पिन है, हमें ये भी नहीं चाहिए। और ये संभाल के रखना, जब कार्ड बेचोगे तो ये साथ देना पड़ता है। ये वैसे लोग निकाल लेते हैं क्योंकि काम आता है बहुत। उसके बाद कार्ड, बाकी कुछ भी नहीं है तो हम डब्बे को जो है बंद कर देता हूँ। कार्ड खोल के दिखाता हूँ मैं आपको। <clears throat> पाक पाक पाकिस्तान सेफ गार्ड <laughs> ये सेफ गार्ड है ना, है ना, सेफ गार्ड जैसा है बिल्कुल। <laughs> हर पल हर दम करो नहाओ हर रोज, ये सेफ गार्ड जैसा है। लेकिन यार ये बड़ा अच्छा कार्ड है, बड़े बड़े साइज का, बहुत प्यारा कार्ड है। अभी लगेगा ना, लाइटिंग बहुत प्यारी है इसकी, राउंड में स्पेसशिप की तरह। तो ये फरूख भाई शापर उतारते हुए बस, और अभी शापर उतार दिया ना, अब ये अगर ऑन नहीं हुआ तो वारंटी क्लेम नहीं होगी। शापर क्यों उतारा आपने? ये पीछे भी लाइट है इसके, यहाँ भी लाइट्स हैं। और ये छः लाख रुपए का है ये सेफ गार्ड का साबुन, ठीक है। और ट्वेंटी फोर जी बी होता है, फुल हाईएस्ट कार्ड है इस टाइम का। और इस बिल्ड के अंदर बहुत एक अच्छी जो है परफॉर्मेंस देगा। इसको लगाते हैं। अच्छा तो ये कार्ड हम इसको लगा लेते हैं, ठीक है। मैंने जगह वगह खाली कर ली है।
कि जब वो आपको बीच लिख के नहीं देते कंपनी का ब्रांड बहुत मैटर करता है।
<clears throat> इसका ये उतारना पड़ता है, टोपी है इस पर,
चाइनीज ब्रांड बायोस्टार लोगों वो अट्ठाईस हज़ार रुपये का मिल जाता है, तो ब्रांड बहुत मैटर करता है कौन सी चीज़ का क्या है। मैंने इसीलिए हर चीज़ की ब्रांड आपको मेंशन किया है। कोई इशू
कार्ड लग गया। अब का अब पीसी भरा भरा लग रहा है।
सोच विचार कर रहे हैं सिक्सटी सिक्स हंड्रेड एक्स
अभी इसको तार को हम पीछे से ला के यहाँ पे लगाएंगे, क्योंकि अगर मैंने आगे से लगाई तो उसकी लाइटिंग को ख़राब करेगी। तो तार मैंने पीछे से लानी है, तो तार को ले आते हैं। ये कनेक्टर है जो कि सप्लाई से डायरेक्ट आ रहा है, हम कन्वर्टर नहीं लगा रहे। तो इसको अच्छा, इसकी ना आर जी बी वाली वायर भी आ गई है लियान ली की, जो कि अभी तक हमने ऑर्डर नहीं की। ये लग गया कनेक्टर, और इसको अब हम
वो सेवन पॉइंट वन वाली होती है और वो डबल यू एस बी के साथ
यहाँ से वायर्स को सेट कर देंगे। थोड़ा सा इसको लूज़ छोड़ना होता है क्योंकि हाई एम्पेयर फ्लो होता है, तो इसको ज़्यादा टाइट भी नहीं कर सकते। फिर इन तारों को हम टाइज वगैरह लगा के ना बिल्कुल एक जैसा कर देंगे, वो मैं अभी करता हूँ। इन टाइयों को बड़ा तरीके से बांधना पड़ेगा। अच्छा तो पाइप्स को ना आपस में ज्वाइंट ना हो जाए ज़्यादा, उसके लिए मैं ये बनाता होता हूँ। पहले हम ये एक टाई यूँ लगाते हैं और दूसरी टाई हम यहाँ से यूँ करके लगाते हैं। तो ये बड़े मज़े का एक ना, ये चेक करें, ये बिल्कुल जैसे आपका ओरिजिनल शेप बन जाती है, बुरा भी नहीं लगता। और इसको यहाँ से काटने के लिए अब ये बुरा भी नहीं लग रहा और आपके पाइप बिल्कुल खड़े हो गए। कैसा जुगाड़ है। इस वाली को भी काट देते हैं, मैंने सारी ज्वाइंट कर दी हैं।
कल दुकान
अच्छा ये एक ही रह गई है, ट्वेंटी फोर पिन को भी हम कर ही देते हैं, बट इसको मैं सोच रहा हूँ कि दो तीन हिस्सों में करूँ इसी तरह से। जैसे कि अगर फ़र्ज़ करो हम इसको यहाँ पे, नज़र आ रहा है, अगर हम इसको यहाँ पे लगाते हैं
अगर हिम्मत अगर हिम्मत है तो दोबारा
ये, और दरमियान में से एक केबल निकाल लेते हैं सेंटर में से, ये ये। बाय the way हमारे अब्दुल्ला भाई आए थे गुजरात से, वो कोई यूट्यूब पे देखते रहते हैं तो उन्होंने हमें ये सिखाया, मुझे भी नहीं पहले पता था, इसमें मेरी कोई फनकारी नहीं है। बढ़िया देखे ज़रा, इसको हमने डबल कर दिया ये, अब वो बुरी नहीं लगेगी। ठीक हो गया। इसको भी काट देते हैं और इस वाली को पीछे हम एक ही बांध देते हैं। भाई साहब पाँच सौ दियाँ टाइयाँ लग गई ने। चलें जी, ये हमने सेट कर दी, ये भी हमने सेट कर दी और इसको भी। तो ये अब ना बुरी नहीं लगेंगी, आपको दिखाता हूँ। अब इनकी लुक बड़ी प्यारी आ गई है। वैसे आर जी बी केबल्स लगा सकते हो अगर आपके पास चालीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा है तो welcome sir, वो भी अवेलेबल हैं, लेकिन इनका मैं अब एक्स्ट्रा नहीं लगवाना चाह रहा था क्योंकि कंपनी के मालिक भी साथ आए हुए हैं, वो हज़ार रुपये ऊपर लगे तो वो घूरी डालते हैं सी टी ओ साहब को।
समझ लगी कुछ? सही है। आपको ऑडियो के लिए चाहिए, गेमिंग के लिए, ये गेमिंग वाला।
<laughs> तू तू ये भी ले रहे हैं, तू ये भी ले रहे हैं। <laughs> नहीं मैं मजाक करूँ यार, लेकिन ज़रूरत नहीं थी उस चीज़ की कि मैं पहली दफ़ा हमने इतनी टाइयाँ लगा दी हैं क्योंकि कस्टमर मुंह पे खड़ा हुआ था तो काम करना पड़ता है दिखाने के लिए। अब ये जो हम वीडियो बनाएंगे ना, हर वीडियो में यही लगाएंगे कि हमने इतनी टाइयाँ सेट की हैं। तो इसको अभी काटना शुरू करते हैं, बट हम ऐसे नहीं काटेंगे, टिकटॉक स्टाइल में काटेंगे। We are TikTok करना हो, बाल पर्पल कराने लगाऊँ कल मैं। अच्छा तो फाइनली वायर मैनेजमेंट हमने बहुत फिट करके इसकी की है प्रॉपर। उसकी वजह ये है, ये जो सप्लाई है ना, इसके अंदर काफ़ी लंबी तारें होती हैं, तो उसको हम मर्जी से इधर उधर से लेके आ सकते हैं। छोटी मोटी सप्लाई में इतनी जगह नहीं होती। बाकी इसका फेस है, जो फेस मैंने उतारा हुआ था तो वो डायरेक्ट ही लग जाएगा। फेस लग गया। एक चीज़ रह गई है इस बिल्ड के अंदर, <clears throat> इसका स्टैंड था, कहाँ गया स्टैंड? ये ग्राफिक कार्ड का स्टैंड है जो कि यहाँ पे आएगा। वैसे मोस्टली लोग लगाते नहीं है, मतलब इतना कोई वो ज़रूरी नहीं होता, बट लगा लें तो अच्छी बात है। हाँ तो भाई ये इसका जो होल्डर था जी पी यू का, हमने इसमें लगा दिया। अब ये बिल्कुल पत्थर हो गया है, ये ना ऊपर होगा ना नीचे होगा ना आगे होगा ना बाहर आएगा। तो ये बड़ी अच्छी चीज़ है इस केस के अंदर। वैसे नॉर्मल जो आता है कार्ड के साथ ना, वो इतना एक्यूरेट नहीं होता, और कार्ड बिल्कुल सीधा भी है, मैंने चेक कर लिया, बिल्कुल सीधा है। अभी जब बत्ती शत्तियाँ जलेंगी तो उसकी लुक आएगी। इसको ऑन करते हैं, आपको सिनेमैटिक दिखाते हैं। लेकिन अगर आपने किसी कोई बिल्ड बनानी है तो कॉन्टैक्ट करें WhatsApp zero three double one five double two double six eight two, या फिर कॉल कर ले zero five one six one double two seven three two, दिन को दो से रात नौ बजे के दरमियान। और उसके बाद अगर वेबसाइट विजिट करनी है तो W W W dot daddu charger dot com हमारी वेबसाइट है, वहाँ पे सारी चीज़ें अपडेट होती हैं। लेकिन वेबसाइट के प्रोडक्ट्स फुल्ली अपडेटेड नहीं होती, तो काइंडली आप पहले प्राइस अपडेट जो है ले लिया करें मेरे से। खैर बिल्ड रेडी हो गई है, एक बिल्ड ये है, दूसरी बिल्ड इनकी वहाँ पड़ी है, वो दूसरी बिल्ड भी लेके आओ, किधर है?
हाँ, दूसरी बिल्ड आपको दिखा देंगे, सेम ही बिल्ड है, बस उसके अंदर स्पेक्स कम है, फिफ्टी एट हंड्रेड एक्स है और उसकी स्पेक्स मैं आपको बता देता हूँ। हाँ तो भाई फाइनली दो बिल्ड्स रेडी हो चुकी हैं। तकरीबन ये टू मिलियन का ऑर्डर था, उसके अंदर ये एक छोटी लाख रुपए वाली बिल्ड थी, एक ये तकरीबन पाँच लाख का था, एक तकरीबन वन पॉइंट फोर मिलियन का बिल्ड था। तो कर करा के ये दो मिलियन का ऑर्डर था हमने जो किया है। तो अगर आपको भी इस तरह की कोई बिल्ड लेनी, हाँ एक मिनट पहले आपको स्पेक्स बता दूं दूसरे पीसी की। राइजन फिफ्टी एट हंड्रेड है, thirty seventy T I Asus TUF लगा हुआ है, B five fifty M motherboard है, सॉरी ये वाला है, मुझे नज़र नहीं आ रहा है यहाँ से, और D L C thirty case लगा हुआ है, इसके अंदर eight fifty watt gold supply लगी हुई है और वन टी बी की एस एस डी है। कंप्लीट pc build ये बना है इनका thirty two inch two K gigabyte monitor के साथ चार लाख पचास हज़ार रुपये का। और ये वाला जो पीसी तो पंद्रह लाख रुपए का है, जो कि तेरह नौ सौ के है, फोर्टी नाइन्टी है, केस है, आर जी बी फैंस हैं और बारह सौ वाट की असूस टफ की सप्लाई है, Z seven ninety Asus TUF H gaming motherboard, मतलब फुल प्रीमियम जो बिल्ड है ना वो ये है। और एक बिल्ड इनकी राइजन छब्बीस सौ की छोटी बिल्ड लाख रुपए वाली थी, जो आ, ये कंप्लीट ऑर्डर किया है। अगर आपको ऑर्डर करना है तो करें zero three double one five double two double six eight two WhatsApp call करें zero five one six one double two seven three two. और तीसरी चीज़ जो आपने करनी है वो वेबसाइट विजिट कर सकते हैं, लेकिन वेबसाइट अभी फुली अपडेट नहीं है, W W W dot daddu charger dot com. Okay tata bye. अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। ऐसी हमें बिल्ड्स देखते रहें, ऑर्डर करते रहें और हम चलते रहेंगे, अमीर समीर होते जाएंगे। Okay tata bye bye, good night, अल्लाह हाफिज़।
Please subscribe to my YouTube channel, guys. Whatever. Okay, thank you.